हे गाइस, एक बार फिर से आपका मिस्टर व्यास पे बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Google web stories को आपको आपके WordPress Blog में कैसे सेटअप करना है। हम जीरो से शुरुआत करेंगे, एंड तक सेटअप करेंगे और मैं सारी चीजें बताऊंगा कि आपको किन-किन चीजों का ध्यान रखना है अगर आप Google web stories सेट कर रहे हैं। साथ ही साथ मैं यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स बताऊंगा कि कैसे इसको इंडेक्स करने के लिए आपको क्या-क्या करना होगा, कैसे मेटा डिस्क्रिप्शन अपडेट करना होगा, किस तरीके से इमेजेस क्रिएट करनी है, सारी चीजें। लेकिन ये हमारा वेब स्टोरी पे नंबर टू वीडियो है। अगर आपने नंबर वन वीडियो मिस किया है तो ये जो इधर आपको आई बटन में कहीं पे भी दिख रहा होगा या फिर Google web stories के नाम से हमने पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है, आप उसमें जाकर के जरूर देखिएगा। इसके बाद आकर के ये वीडियो देखिए ताकि आपको एटलीस्ट पता रहे और कौन-कौन से टॉपिक्स हम डिस्कस कर चुके हैं। सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन ऐसी धमाकेदार इंफॉर्मेशन अगर आपको इस चैनल पे चाहिए और अगर आप पहली बार मुझे इस चैनल पे देख रहे हैं, सबसे पहला आपका काम करना बनता है वो है चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि अगर, अगर आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो मैं ऐसे कुछ इनोवेटिव Videos चैनल पे लाने की कोशिश नहीं करूंगा। तो मेक श्योर आप एक छोटी सी फीस लाइक और सब्सक्राइब के फॉर्म में इस चैनल को जरूर दें। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम चलता है डेस्कटॉप की स्क्रीन पर और एंड टू एंड शुरुआत करेंगे Google web stories को WordPress Blog पे कैसे सेटअप करना है। सो, हम लोग आ चुके हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पे। जैसे कि हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि Google web stories को अगर आपको WordPress के ब्लॉग में सेटअप करना है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको एक फ्री plugin यूज करना होगा। और यहां पर मैं एग्जांपल के लिए ब्लॉगिंग ओएस की साइट को लूंगा, लेकिन उससे पहले आपको बताऊंगा कि जैसे पिछले वीडियो में हमने एक Web Stories का एग्जांपल दिया था जो थी साउंड प्रूफ आइडिया डॉट कॉम की, जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। ये मैंने करीब 24 और 48 आवर्स पहले मैंने इसको क्रिएट किया था। अगर आप इसको गूगल पे जाके देखेंगे तो Web Stories इंडेक्स भी हो चुकी है। जैसे आप इसको सर्च करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे आप इसको ओपन करते हैं आपकी Web Stories दिख जाती हैं। तो बहुत सारे लोगों ने मुझे ये भी इश्यूज रिपोर्ट किया कि आपकी साइट की Web Stories इंडेक्स नहीं हो रही है, तो मेक श्योर आप अगले वीडियो के लिए बने रहिए, जहां पर या फिर आने वाले कुछ Videos के अंदर आपको प्लेलिस्ट के अंदर दिख जाएगा एक स्पेसिफिक वीडियो जहां पर हम इंडेक्सिंग इशू कैसे फिक्स करना उस पर भी बात करेंगे। लेकिन उसको जानने के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना जरूरी है और बेल आइकन को भी हिट करके रखें ताकि आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशंस आप मिस नहीं करेंगे। So make sure you do that. तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो इसके लिए आपको एक छोटा सा plugin यूज करना होगा। आप सिंपली आकर टाइप कर सकते हैं Google Web Stories या फिर Web Stories. ओके, तो Google Web Stories लिखें या फिर आप Web Stories लिखें, दोनों में कुछ भी टाइप करेंगे आपको सबसे पहले एक plugin दिखाई देगा और वो plugin होगा Web Stories के नाम से। तो जैसे ही वो plugin लोड होता है, यहां पे आप देख सकते हैं थर्टी थाउजेंड प्लस एक्टिव इंस्टॉलेशंस है। आपको इसको इंस्टॉल करना है, देन इस plugin को एक्टिवेट करना है। एक और चीज, जैसा ये इंस्टॉलेशन और एक्टिवेशन प्रोसेस होता है तो मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि Google Web Stories को आप ऐसे ही किसी, अगर आपकी वेबसाइट जो है वो नॉर्मल वेबसाइट्स है जहां पर आपकी होस्टिंग की कैपेसिटी इतनी बेटर नहीं है, तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप Web Stories के फीचर को यूज ना करें।
उसका रीजन क्या है, चलिए फटाफट से इसको एक्टिवेट करता है। उसका रीजन ये है क्योंकि Google web stories से जब भी आपकी साइट पर traffic आएगा, it is again consider as your web page, मतलब आपकी साइट का एक वेब पेज है और अगर वो पेज पे लोड बढ़ेगा तो अल्टीमेटली आपकी साइट भी क्रैश हो सकती है। तो मेक श्योर आप एक रिलायबल होस्टिंग यूज करें। और जैसा कि आप देख सकते हैं मैं स्पेसिफिकली Hostinger को यूज करता हूं, मेरी सारी साइट्स मोस्टली Hostinger पे होस्टेड है। आप नीचे वो दी हुई लिंक से अगर आप Hostinger को परचेस करेंगे तो यहाँ पे कुछ स्पेशल बोनसेस है जो आप क्लेम कर पाएंगे डॉलर थ्री हंड्रेड एंड ट्वेंटी सिक्स। लेकिन यहां पर मैंने साइट को इसलिए ओपन किया है, मान लीजिए कि अगर आपकी साइट सिंगल वेब होस्टिंग पे होस्टेड है तो यहां पर आपको लिमिटेड रिसोर्सेस मिलेंगे। तो अगर आपकी साइट सिंगल वेब होस्टिंग में है तो मेक श्योर कीजिएगा कि आपके पास इनफ रिसोर्सेज हो, otherwise due to web stories आपकी साइट पे रिसोर्सेस का इशू आ सकता है। तो अगर आप न्यू परचेस करने वाले तो डेफिनेटली प्रीमियम वेब होस्टिंग के साथ में जाए। अगर एग्जिस्टिंग प्रीमियम वेब होस्टिंग के पर्सन है तो मेक श्योर कीजिए आप आपके अकाउंट के अंदर कुछ लिमिटेड नंबर ऑफ वेबसाइट ही रखिएगा, तीन चार से ज्यादा मैं रिकमेंड नहीं करता हूं। अगर आप प्रीमियम वेब होस्टिंग के अकाउंट में, चाहे ये हंड्रेड वेब होस्टिंग को अलाउ करते हैं, तो आप देख सकते हैं यहां पर आपको हंड्रेड वेबसाइट होस्ट कर सकते हैं, फ्री का डोमेन, फ्री का एसएसएल और थर्टी डेज के मनी बैक गारंटी। और अगर आप इसको अभी परचेस कर रहे हैं, दी नीचे दी हुई स्पेशल लिंक या फिर ये जो लिंक आपको दिख रही है एंडिंग विथ MR VYAS, तो आप एक प्रोमो कोड जरूर यूज करें MR VYAS, आपको एडिशनल टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। अगर मेरे लिंक से परचेस करने के बाद इस पेज पे जरूर आए ब्लॉगिंग वर्स डॉट कॉम ऑफर, और यहां पे आने के बाद आप गूगल फॉर्म को जरूर फिलअप कीजिएगा, तो आपको लाइव टू दो घंटे की ट्रेनिंग, कुछ कोर्सेज, फ्री ई बुक्स और फ्री थीम्स, ये जो भी मेंशन है जो कि एक यूजुअल प्रोसेस है वो आपको मिलेगा। तो आप स्क्रॉल कीजिए, यहां पे आके गूगल फॉर्म फिलअप कीजिएगा along with screenshots and everything and wait for 72 hours, मैं आप तक वो बोनसेस पहुंचा दूंगा। तो मेक श्योर आपकी होस्टिंग रिलायबल हो and this is what I recommended, then ही आप, आप इस टाइप के फीचर को यूज कीजिएगा, अदरवाइज आपकी साइट पे रिसोर्स का इशू आ जाएगा जहां पर आपको इनपुट आउटपुट रिसोर्सेज जैसे इशू आएंगे। तो जैसे ही आपकी Web Stories का plugin इंस्टॉल और एक्टिवेट हो जाता है, यहां पे आप देख सकते हैं स्टोरीज के नाम से एक सेक्शन ऐड हो गया। इसको आपको सिंपली क्लिक करना है। जैसे आप इसको क्लिक करते हैं तो आप डायरेक्टली डैशबोर्ड पे लैंड करते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, आप Web Stories को मोनेटाइज भी कर सकते हैं। मोनेटाइज कैसे करना है और इस पे गूगल एनालिटिक्स को कैसे ऐड करना है, ये दो स्टेप्स मैं आपको फटाफट से बता देता हूं। सिंपली आपको जाकर के इसको प्रोसेस करना है। जैसे आप Web Stories के फीचर में जाते हैं तो आपको सिंपली सेटिंग के सेक्शन के अंदर आना है और यहां पर आप देख सकते हैं ये कुछ चेंजेस आपको यहां पे करना है। सबसे पहले आपको गूगल एनालिटिक्स का जो आपका डेटा है, जैसे मेरे एग्जांपल के अंदर ये मेरा गूगल एनालिटिक्स की आईडी है जो कि आप एनालिटिक्स में जाके निकाल सकते हैं, तो आपको वो आईडी यहां पे इंसर्ट करनी है और सेव करना है सेव करना है। इसके बाद आपका पब्लिशर लोगो, मतलब आपकी वेबसाइट का ब्रांड लोगो डेफिनेटली ऐड कीजिएगा, क्योंकि ये लोगो ऐड करने से क्या होगा कि आपकी वेबसाइट गूगल की नजर में एक ऑथेंटिक वेबसाइट बनेगी और उसका आपको कोई ना कोई एडवांटेज होगा। तो ये आपको ब्रांड लोगो डेफिनेटली ऐड करना, जैसे कि मैंने ऐड कर दिया। इसके बाद गाइस आपको यहां पर कुछ ज्यादा नहीं करना है, यहां पर भी ज्यादा नहीं करना है। मोनेटाइजेशन यहां के ऑप्शन में आकर के अगर आपका गूगल एडसेंस अकाउंट अप्रूव्ड है तो आप गूगल एडसेंस को एंटर कीजिए और यहां पर आपको दो चीजें ऐड करनी है। एक होगा आपकी गूगल एडसेंस के पब्लिशर अकाउंट आईडी, जो कि अगर आप एडसेंस के पेमेंट इंफॉर्मेशन में जाएंगे तो पीयूबी के नाम से आपको आईडी मिलेगा इस तरीके से।
वो आपको इंसर्ट करना है तो आपकी Web Stories गूगल एडसेंस से लिंक हो जाएगी। और दूसरा, जब भी गूगल एडसेंस में आप एड कोड जनरेट करते हैं तो उस एड कोड जब भी जनरेट करते हैं तो उसकी एक एड स्लॉट आईडी होती है, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। ऐसी एड स्लॉट आईडी आप कोई भी एक एड क्रिएट कीजिए और वो एड यहाँ पे मैप कीजिए, तो अल्टीमेटली जब भी कोई बंदा आपकी Web Stories को दिखेगा तो वहां पर वो एड डिस्प्ले होगी। तो इस तरीके से आप इसको मोनेटाइज और एनालिटिक्स अकाउंट के साथ ऐड कर सकते हैं। इसमें कोई इशू है मुझे कमेंट कीजिए, हम अगला वीडियो या फिर इस पूरी सीरीज के अंदर शायद मैंने वीडियो बना रखा होगा या फिर बना दूंगा, तो उसका भी स्पेसिफिक डेडिकेटेड Videos हम डिस्कस कर लेंगे। तो that is all about monetization और गूगल एनालिटिक्स से कैसा रिकॉर्ड करें तो आपको, ताकि आपको इसका Traffic आपके गूगल एनालिटिक्स डैशबोर्ड में दिख जाएगा। So that is your number one. इसके बाद गाइस बारी आती है, वो होती है आपको Web Stories का क्रिएशन। तो यहां पे आप देख सकते हैं, अगर आपने अभी तक कोई भी स्टोरीज क्रिएट की होगी तो आपको यहां पे ऑल स्टोरीज में दिखेगा, जो कि ये न्यू अकाउंट है, हमने कुछ नहीं क्रिएट किया तो आपको कुछ नहीं दिखेगा। तो हमें यहां पर ऐड न्यू पे क्रिएट करना है। ऐड न्यू पे आने के बाद में आपके लिए एक एडिटर ओपन हो जाता है, जिस पर्टिकुलर एडिटर में आप आपकी स्टोरीज को क्रिएट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये ड्रैग एंड ड्रॉप एडिटर है, जैसा कि नॉर्मल एडिटर होता है, और यहां पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे। जहां पर पहला ऑप्शन आपको लेफ्ट हैंड साइड में देख सकते हैं, ये वो एरिया है जो आपने आपके वर्डप्रेस में जो जो इमेजेस लोड करके रखी है वो आपको यहां पे दिख जाएगी। ये दूसरा, इसकी खुद की फ्री लाइब्रेरी है, जैसा कि अलग-अलग फ्री सोर्सेस से भी आपको इमेजेस लाके देता है। तो अगर आप इनमें से किसी इमेज को यूज करना चाहे तो सिंपली इस इमेज को यूज कर सकते हैं। या फिर अगर आप कोई टेक्स्ट ऐड करना चाहते हैं तो टी प्लस पे जाइए, आपको अलग-अलग टेक्स्ट के कॉम्बिनेशन मिल जाते हैं। तो इस तरीके से बेसिक एडिटर है जो कि हम आप और हम लोग यूज करते हैं। आपको Web Stories यहां पे बनानी है तो आपको एक वर्टिकल साइज के अंदर Web Stories बनानी है जिसकी साइज नाइन बाई सिक्सटीन होनी चाहिए। ओके, और कैसे दिखती है अभी हमने रिसेंटली चेक किया किस तरीके से साउंड प्रूफ आइडिया पे दिख रही थी। तो यहां पर एग्जांपल के लिए मैंने क्या किया कि मैंने इमेजेस बाय डिफॉल्ट एडिटर से बनाने की बजाय मैंने इमेज बनाई है कैनवा के थ्रू। आप देख सकते हैं, आप अगर आपके पास में कैनवा है जो कि एक फ्री टूल है, उसके थ्रू मैंने एक रैंडम इमेज क्रिएट की है ये वाली, ठीक है। और हमेशा ध्यान रखिए कम से कम तीन से पांच इमेजेस का कॉम्बिनेशन एक स्टोरीज में क्रिएट कीजिए, तो उससे ज्यादा एंगेजमेंट, ज्यादा रैंकिंग के चांसेस होता है। क्यों? इट इज ऑब्वियस कि आप एक इमेज के अंदर कहीं ना कहीं मार्केटिंग कर रहे हैं, लेकिन मल्टीपल इमेजेस ऐड करके आप लोगों को इंफॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं, तो ये प्रॉपरली और वेल ऑप्टिमाइज होता है और इसी के हिसाब से आपकी स्टोरीज भी इंडेक्स होने के चांसेस ज्यादा हैं। तो कुछ इस तरीके से इमेज बनाने के बाद मैंने इसको डाउनलोड किया, इसको कंप्रेस किया, इसकी इमेजेस को। इसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली आपका जो Web Stories का जो अकाउंट है, जैसा कि हम यहां पे थे, आपको यहां पे आना है और यहां पर बहुत सारे ऑप्शंस हैं। ऐसा आपको ये आपका एक एडिटर विंडो, इसके बैकग्राउंड के अंदर अगर आपको कलर चेंज करना है तो यहां से आप जा करके यहां पे क्लिक करके आपको जैसा कलर चाहिए उसके बैकएंड के अंदर आप चूज कर सकते हैं। एग्जांपल के लिए मुझे ये वाला चाहिए तो मेरा बैकग्राउंड चेंज हो गया है। ओके, अभी यहां पर अगर आप कोई टाइटल या टेक्स्ट ऐड करना चाहे तो डेफिनेटली आप इसके थ्रू कर सकते हैं, जिसको हम करेंगे। और इसकी मल्टीपल कॉपीज क्रिएट करने के लिए आप प्लस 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 पे क्रिएट कर सकते हैं। अभी के लिए मैं क्या करूंगा, इंस्टेड ऑफ कि यहां पर इसके डिफॉल्ट इमेजेस या फिर एग्जिस्टिंग इमेजेस को यूज करने के बजाय मैं अलग से इमेजेस अपलोड करूंगा जो कि मैंने कैनवा से क्रिएट किए।
मैं सिंपली इमेज पे क्रिएट करूंगा, यहां पर अपलोड फाइल में आऊंगा, सेलेक्ट फाइल्स में आने के बाद में जो अभी मैंने कुछ इमेजेस क्रिएट किए, जो कॉम्प्रेस मैंने कर रखी है, ये तीनों इमेजेस मैं लोड करूंगा यहां पे, ठीक है। और मैं किसके लिए Web Stories क्रिएट कर रहा हूं, अगर आप ब्लॉगिंग और इस पे जाएंगे, यहां पर 11 स्टेप की एक टोटल मास्टर Blogging गाइड, अगर आपने इसको रीड नहीं किया है जरूर रीड कीजिएगा। That is the amazing guide जिसकी हेल्प से आप ब्लॉगिंग को सिर्फ टेक्सचुअल फॉर्म में इससे बेटर कहीं नहीं सीख सकते। That is my guarantee. 11 step more than 15,000 word के अंदर इस गाइड को बनाया गया। तो जैसे आप स्टार्ट अ ब्लॉग पे क्लिक करेंगे तो अल्टीमेटली आपको वो गाइड दिख जाएगी। तो हम इस गाइड पे Traffic करने की या Traffic ड्राइव करने की ट्राई कर रहे हैं। तो एग्जाम्पल के लिए हमने यहाँ पे तीन इमेजेस को लोड किया। आप इसको नाम दे सकते हैं कुछ भी, जैसे कि how to start a blog guide, ठीक है। और यहां पे भी कर दिया मैंने। इसके बाद ये को भी, इसको भी हम यहाँ पे एग्जैक्टली हम सेम को यूज करेंगे, तो मतलब हम अल्ट टेक्स्ट ऐड कर रहे हैं, समझ में आया, जिससे हम आपकी साइट को या फिर इस इमेजेस को प्रॉपरली ऑप्टिमाइज कर सके। तो थोड़ा सा कैशिंग का इश्यू है, इसकी वजह से पेज ज्यादा लोड हो रहा है। How to clear the caches, क्योंकि मैंने पिछले दो महीने से कैशेस क्लियर नहीं किए हैं। तो जैसे इसको हम यहां पे करेंगे तो फाइनली हमारा ऑप्टिमाइज हो चुका है और ये तीनों के तीनों इमेजेस जो आपको दिख रही है अभी हम हमारी Web Stories के अंदर इंसर्ट कर सकते हैं। तो एग्जांपल के लिए इंसर्ट इनटू पेज कीजिए, अगर आपको दिख रहा है तो यहाँ पे Web Stories आ गई है। अभी के लिए हम क्या करेंगे, यहां पर जाएंगे और ये जो इमेजेस है, ये जो इमेज का जो स्पेसिफिक एरिया है, वहां पर जो अभी हमने इमेजेस लोड किए वो इमेजेस आपको यहां पे दिख रही है। अभी हम क्या करेंगे, यहां पर फर्स्ट इमेज ऐड करेंगे। तो पहली इमेज थी ये वाली, तो इसको मैंने ऐड करता हूं, कर देंगे। जैसे आप ऐड करोगे तो यहां पे अलाइनमेंट आप चेंज कर सकते हैं, राइट। जैसे आप अलाइनमेंट जैसा चेंज करना चाहे तो एग्जांपल के लिए मुझे इसका प्रॉपर अलाइनमेंट चाहिए ये वाला, और मेक श्योर कीजिएगा ये प्रॉपर स्पेसिंग के साथ मेंटेन रहे, अदरवाइज इशू क्या होगा कि जब आपकी Web Stories दिखाई जाएगी तो कुछ एरियाज कट हो जाएगा। तो आप आपके हिसाब से इसको अलाइनमेंट सेटअप कर सकते हैं। मान लीजिए कि मैंने सेटअप किया, that is number one page. अभी मैं क्या चाहता हूं कि मान लो कोई स्टोरीज है, उस पर अगर कोई लिंक क्लिक करके मेरी साइट पे जाए तो मैं लिंकिंग करने वाला हूं जिससे मेरी साइट पे भी Traffic आए, चाहे यूट्यूब चैनल हो कहीं पे भी। उसके लिए आप यहाँ पे टेक्स्ट की स्क्रीन पे जा सकते हैं और यहां पर बहुत सारे ऑप्शंस हैं। मान लीजिए कि यहां पर मैं चूज करता हूं टाइटल वन या फिर पैराग्राफ। चलिए, तो पैराग्राफ जैसे आप चूज करते हैं यहां पर एक आइकन बन जाता है। अगर आप इसको डिलीट करना चाहें, इसको क्लिक करके सिंपली डिलीट पे बटन पे क्लिक कीजिए। यहां पर एग्जांपल के लिए मैं टाइटल पे क्लिक करूंगा और इसको आप अलाइन कर सकते हैं, आपको इसको किधर रखना है। जैसे मैंने इसको सेलेक्ट किया, देन मैंने इसको यहां पे रखा और यहां पर आप देख सकते हैं कुछ भी जो भी आपको टेक्स्ट देना हो, जैसे कि एग्जांपल के लिए मैं इसको वाइडर करता हूं एंड देन डबल क्लिक करना है, देन टाइप कीजिए यहां पे क्लिक हियर. जैसे आप यहां पे टाइप क्लिक करते हैं या फिर यू कर सकते हैं कि, अ, click, okay, click here, right. तो ये सिंपल सी चीज मैंने टेक्स्ट को यूज किया है। जैसे आप इस टेक्स्ट को यूज करते हैं तो आप यहां पे देख सकते हैं कि ये जो टेक्स्ट है इसका बैकग्राउंड और बहुत सारी चीजें आप चेंज कर सकते हैं। एग्जांपल के लिए जैसे पर्टिकुलर टेक्स्ट मैंने चूज किया तो यहाँ पे टेक्स्ट का फॉन्ट टाइप यूज कर सकते हैं, उसको बोल्ड करना है आप यूज कर सकते हैं, उसका अलाइनमेंट सेट कर सकते हैं और यहां पर आपको इसकी लेयर्स दिख रही है। साथ ही साथ ये जो टेक्सचुअल एरिया है तो इस पर्टिकुलर टेक्सचुअल एरिया का अगर आप कलर चेंज करना चाहें तो आप यहां से एडेप्टिव टेक्स्ट कलर, तो वो सिचुएशन के हिसाब से जो भी हमारा बैकग्राउंड का कलर बनता है या फिर उस पर्टिकुलर इमेज का कलर बनता है, उसके हिसाब से ये ऑटो उसका कलर सेलेक्ट कर लेगा। तो आप देख सकते हैं मतलब सिंपली बेसिक एडिटर है। तो आप इस एडिटर को आपके हिसाब से अलाइन कीजिए जैसा आपको लगता है। तो क्लिक here मैंने चूज किया। अभी मैं चाहता हूं कि यहां पर आपकी लेयर्स क्रिएट हो रही है, राइट। तो एक लेयर है जो हमने क्लिक here की क्रिएट की है, एक हमारी इमेज की लेयर है, ये हमारा बैकग्राउंड है। मतलब अभी तक तीन लेयर बन चुकी है, एक बैकग्राउंड, एक इमेज और एक क्लिक here. अगर अभी चाहते हैं कि आप इसके साथ एक पर्टिकुलर लिंक को ऐड करें तो यहां पर आपको एक ऑप्शन दिख रहा है लिंक, राइट। आपको इस टेक्स्ट को क्लिक करके रखना है और यहां पर आप लिंक ऐड कर सकते हैं। जैसे हमारी लिंक है how to start a blog, आपको इसको क्लिक करना है, बैकएंड में आना है और यहां पर आप लिंक को इंसर्ट कर दीजिए। इसके बाद में अगर आप चाहे इसके साथ कुछ एनिमेशन ऐड करना, आप एनिमेशन यहां पे कीजिए। ऐसे मैं यहाँ पे पल्स का एनिमेशन रखना चाहता हूं तो ये कुछ इस तरीके से दिखेगा जब यूजर आपकी यूजर्स Web Stories को देखेंगे। तो सिंपल सा मैंने पल्स ऐड किया, आप टाइमिंग बेसिक चेंज कर सकते हैं। तो अभी के लिए इतना काफी है। अगर आपको ज्यादा चेंजेस करना चाहे तो बहुत सारे एडिटर, नॉर्मल एडिटर आप यूज करते ही है, वैसा ये एडिटर है। ये करने के बाद इसको सिंपली आप सेव कीजिए। सेव करना है, पब्लिश नहीं करना है अभी। जैसे आप इसको सेव करते हैं, इसके बाद अगर आप इसको देखना चाहे तो आप सिंपली इस प्रीव्यू के विंडो पे क्लिक करेंगे तो आपको इसका व्यू भी दिख जाएगा कि ये किस तरीके से दिखाई देगा। ये इनेबल हो चुका है। जैसे मैं इसको क्लिक करता हूं आप यहां पे देख सकते हैं ये हमारे लिए एक प्रीव्यू का विंडो जनरेट कर रहा है और इस प्रीव्यू विंडो के अंदर आपको दिखाई देगा कि आपकी वेब स्टोरीज जब लाइव होगी तो किस तरीके से दिखाई देगी। तो आप यहां पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हमारा फर्स्ट पेज दिखाई देगा जहां पर नॉर्मल Web Stories की तरह यहां पे क्लिक here clickable रहेगा। तो ऐसा ही आपकी Web Stories दिखाई देगी। तो आप इसका एग्जांपल ले सकते हैं। अभी हमने एक किया, अभी हम इसकी कॉपी क्रिएट करेंगे, ना कि एज इट इज दूसरी बनाएंगे, क्योंकि हमें क्लियर क्लिक here का ऑप्शन सेम यूज करना है। मैं यहां पर दो ऑप्शन है, डुप्लीकेट पेज और एक नया पेज। अगर आप ब्लैंक पेज क्रिएट करना चाहे इस पर क्लिक कर सकते हैं। मैं बनाऊंगा डुप्लीकेट। तो एज इट इज हमारे पास यहां पर दूसरा पेज क्रिएट हो गया। ये हमारा पहला पेज था, right, this was first page और ये सेकंड पेज। सेकंड पेज पे हम क्या करेंगे, हमारी दूसरी इमेज जो हमने क्रिएट किया तो इसको डिलीट करेंगे और ये वाली इमेज, राइट, इस इमेज को रख के फिर इसको भी आप अलाइन कर सकते हैं जैसा हमने फर्स्ट वाले को किया। तो फटाफट से इसको अलाइन करेंगे जिससे आपको दिखाई देगा कि भाई एग्जैक्टली हम कुछ इनोवेटिव स्टोरीज क्रिएट कर रहे हैं, राइट। तो यहां पर मैंने इसको अलाइन कर दिया। ये हमारा हो गया दूसरा पेज। क्लिक here हमने एज इट इज यूज किया था तो सेम एनिमेशन वहां पे भी है। फिर से हम इसको करेंगे डुप्लीकेट पेज और इस बार हम ऐड करेंगे थर्ड वाला पेज, तो इसको डिलीट कर देंगे और यहां पर तीसरा वाला पेज हम ऐड करेंगे और इसको कुछ एक्सटेंड करेंगे, ओके। तो this is something our number three page. Make sure अगर अभी आप देख रहे हैं इस वीडियो को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, takes a time and efforts किस टाइप के वीडियो बनाने के लिए। तो इसको भी हमने सेट किया कुछ इस तरीके से और यहां पर आ गया हमारा क्लिक here. ज्यादा कुछ चाहे तो यहाँ पे आप एनिमेशन, टेक्स्ट, जो भी आपको यहाँ पे फिल्टर दिखता है आप इन फिल्टर को अलाइन कर सकते हैं, डिजाइन और पैटर्न को सेंटर में अलाइन कर सकते हैं, जो भी आपको सही लगता है। सिंपली आप यहाँ पे आओ, यहाँ पर अलाइनमेंट इसको क्लिक करो, इसको क्लिक करने के बाद सेंटर में अलाइन, एग्जैक्टली परफेक्टली तीनों इमेजेस हमारी अलाइन हो जाएगी और कुछ इस तरीके से हमारी web stories. Click here number one page, number two page, number three page, click here. और जैसे आप इसको यहां पर जाकर के देखेंगे न्यू विंडो के अंदर तो आपको इसका अमेजिंग लुक दिखेगा।
जो Web Stories हमने क्रिएट किया। तो लेट्स सी किस तरीके से दिखता है। नॉट टू वरी, थोड़ा कैशिंग की इशू की वजह से पेज स्लोली लोड हो रहा है, but it's not issue with any other thing. तो आप देख सकते हैं ये हमारा फर्स्ट पेज है। इसके बाद जैसे ही खत्म होगा आपको यहाँ पे दूसरा पेज दिखाई देगा, then there will be a third page. तो ये आ गया सेकंड पेज, देख सकते हैं यहाँ पे एनिमेशन भी लगा हुआ है। तो ये यूजर को कहेगा कि भाई क्लिक करो, राइट। तो कुछ इस तरीके से आप Web Stories क्रिएट कर सकते हैं। ये तीसरा पेज, तीनों पेजेस क्रिएट होने के बाद अभी हमारा काम हो चुका है। अभी सिंपली हमको यहाँ पे डॉक्यूमेंट के सेक्शन में आना है। मेक श्योर आप इस वेब स्टोरी को पब्लिक रखें, मतलब कि हर किसी को दिखाई देगी। इसके बाद आपको कब पब्लिश करना है, ये भी ब्लॉग पोस्ट की तरह अगर आप इमीडिएटली पब्लिश करना चाहे डेफिनेटली इमीडिएटली। कौन इसका ऑथर है, साथ ही साथ आपको एक पोस्टर इमेज ऐड करना होगा। क्यों? क्योंकि जब भी Web Stories यूजर को दिखाई देगी तो एक, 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 अ, स्टैटिक इमेज, जैसा हमारी फीचर इमेज होती है, कुछ इस तरीके से दिखनी चाहिए। तो हमें क्या करना है, यहां पर ओपन, ओपन मीडिया में जाना है और हमारी जो पहली इमेज है, जो फर्स्ट इमेज हमने ऐड की थी, वो ही डायरेक्टली यहां पे सेलेक्ट कर देनी है, जिससे ये हमारी फीचर इमेज बन जाए। वो भी आपको अलाइनमेंट के लिए बोलेगा आप किस तरीके से इसकी साइज को रखना चाहें, तो आप रख सकते हैं। मान लीजिए कि ये हमारा पोस्टर इमेज हो गया जो मेन यूजर को दिखेगा। इसको मैंने क्रॉप करना है, वो आपको क्रॉप की साइजिंग सब कुछ दिखा देगा। जिसका इसका क्रॉपिंग हो जाता है तो ये हमारी as a feature image add हो जाएगी हमारी स्टोरी के अंदर। जैसा कि मेक श्योर ये आपका ब्रांड इमेज जो भी वहां से आ रहा है इसको चेंज करना आप कर सकते हैं। स्टोरी डिस्क्रिप्शन, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है आपकी इंडेक्सिंग के लिए। क्यों? जैसा कि हमने अभी साउंड प्रूफ आइडिया के लिए देखा था कि जैसे आपकी साइट, अ, Web Stories इंडेक्स होती है तो वहां पर यूजर को दिखता है आपकी साइट, अ, स्टोरीज किसके बारे में। एक तरीके से आपकी साइट जैसे इंडेक्स होती है, सिमिलरली Web Stories भी होती है और तभी ये डिस्कवरेबल रहती है। तो एग्जाम्पल के लिए यहां पे आकर आपको टाइप करना है हाउ, जो भी आपका एक बेसिक मेटा डिस्क्रिप्शन बनता है, how to start a blog in just 11 steps with a proven method I have tested myself and generated over dollar two hundred K in last 3 years, right? And this is a genuine story, okay? So अगर आपको नहीं पता तो 9 days free blogging training series join नहीं किया है, फटाफट से उसको ज्वाइन भी कर लो ताकि आपको फ्री की ट्रेनिंग मिल जाए। इसके बाद गाइज आपका आता है परमालिंक का एरिया। सो ये वही एरिया है जहां पर सिर्फ ये Web Stories अलग से ऐड होगा। तो यहां पर आपको एक स्लग ऐड करना होगा। तो स्लग हमारा क्या होगा, obviously start a blog, okay? So start a start, और यहां पर successful blog. Never use a and the kind of stop word, basic SEO, right, जो हमारा ऑन पेज एसईओ होता है। तो अभी हमारा ये यूआरएल बन जाता है आपका डोमेन, और बीच में डिफॉल्ट स्लग आएगा Web Stories के नाम से, राइट, ताकि आप डिफरेंशिएट कर सके कि Web Stories और ये क्या है। और साथ में आपको स्टार्ट सक्सेसफुल ब्लॉग, ये आपका मेटा डिस्क्रिप्शन हो गया। इसके बाद आप इसको पेज एडवांसमेंट, इसको आप ऑटो पे रखें तो सिचुएशन के हिसाब से अपने हिसाब से एडजस्ट होता रहेगा। अगर आप इसके साथ में बैकएंड में कोई ऑडियो ऐड करना चाहते हैं, मेक श्योर कीजिएगा ये सारा डेटा आपकी साइट पे स्टोर्ड रहेगा। और अगर आपकी साइट पे स्टोर रहेगा तो ऑब्वियसली आपकी होस्टिंग पावरफुल होनी चाहिए। तभी मैं रिकमेंड करता हूं ऐसा ऑडियो जैसा फीचर, वीडियो जैसा फीचर को ऐड करना अवॉइड करें, अदरवाइज साइट की लोडिंग स्पीड पे इंपैक्ट आ सकता है। ओके, तो आप इसको यूज कर सकते हैं। ये सब कुछ करने के बाद अगर आपको सब कुछ सही लगता है, एवरीथिंग इज फाइन, यहां पर आना है और आप सिंपली पब्लिश के विंडो पे क्लिक कीजिए। रिव्यू चेकलिस्ट में जाएंगे तो आपको पता लगेगा कि भाई ये सारी चीजें आपने सही से की है नहीं की है, तो कीप अंडर टेन वर्ड्स, ये मतलब एक तरीके से आपका ऑन पेज ऐसी हो, राइट, जिसके हेल्प से आपकी साइट इंडेक्स होगी नहीं होगी, ये सारी चीजें आपको बताएगा। जैसे कि add web story title, keep under ten words, don't exceed seventy character, वही है जैसा कि हम यहाँ पर मेटा डिस्क्रिप्शन की बात करते हैं। सिमिलरली आपको अगर स्टोरी का डिस्क्रिप्शन मिल गया, आपको यहाँ पे परमालिंक दिख गया है और tend to do better search and have a wider reach. और इसके बाद ये ऑटो अगर आप रखेंगे पेज एनहांसमेंट या फिर यहाँ पे मैनुअल ऑटो रखेंगे। इसके बाद आपको टेक्सोनॉमीज, यहाँ पर सर्च कैटेगरीज, आपको टैग ऐड करना है, ऐड कर सकते हैं। तो ये आपको सजेशन देगा जो आप आपके हिसाब से ऐड कर सकते हैं। मैं अभी अब इसको सिंपली इग्नोर करता हूं। हमने सब चेक कर लिया भाई, इधर जाओ सीधा कंटिन्यू टू पब्लिश। जैसे आप इसको कंटिन्यू टू पब्लिश करेंगे आपकी stories is going to live और उसको आप इस यूआरएल से चेक कर पाएंगे। तो एग्जांपल के लिए हमारी स्टोरीज पब्लिश हो चुकी है। अभी मैं जैसे ही इसको लिंक क्लिक करूंगा तो आइडियली वो स्टोरीज आपको यहाँ पे दिखाई देगी। और अगर आप गूगल में जाके देखेंगे तो शायद ये इंडेक्स भी हो चुकी होगी अगर आप 48 टू 24 टू 48, तो इस तरीके से कुछ दिखाई देगा। अभी मान लीजिए जैसे कोई यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करता है, यहाँ पर ब्लॉगिंग और इसकी लिंक आती है, जैसे बंदा उसको क्लिक करता है वो मेरी साइट के उस particular blog how to start a blog पे राउट हो जाएगा। और इस तरीके से आप फ्री का ट्रैफिक वाया मीडिया शेयरिंग और किस तरीके का वीडियो कंटेंट है जैसा भी है आप आपकी साइट पे ड्राइव कर सकते हैं। तो थोड़ा लोडिंग का, आई मीन कैशिंग के इशू की वजह से साइट में अभी लोडिंग का इशू आ रहा है। तो आप देख सकते हैं यहां पर आपको डोमेन दिख रहा है और पर्टिकुलर डोमेन के अंदर साइट करंटली राउट हो चुकी है and that's where you should be able to know कि भाई ये तरीके से काम कर रहा है। सिमिलरली तीसरे पेज में जाओगे फिर से वहां पे क्लिक किया और वहां पे भी एनिमेशन रहेगा। ओके, तो इस तरीके से आपकी स्टोरीज बन जाती है। आपकी स्टोरीज एक बार क्रिएट होने के बाद में आप सिंपली अगर ऑल स्टोरीज पे जाके देखेंगे तो आपको दिखेगा कि आपकी साइट पे आपने कौन सी और कितनी स्टोरीज क्रिएट की है। तो आप देख सकते हैं इतनी सारी स्टोरीज हमने क्रिएट की है। अभी आप एडिट में जा सकते हैं और ये जो नो टाइटल है इसको आप पर्टिकुलर टाइटल है, अदरवाइज क्या होगा ये आपकी साइट का डोमेन नेम लेगा। ओके, तो मेक श्योर आप उसको अवॉइड कीजिए। और यहां पर जो आपका डिजाइनिंग का पैटर्न है या फिर डॉक्यूमेंटेशन में जहां पे भी आपको टाइटल अपडेट का सेक्शन आता है उसको अपडेट कीजिएगा, जिसके हेल्प से आपकी साइट का प्रॉपरली टाइटल भी लोगों को दिखाई देगा जब ये पर्टिकुलर स्टोरीज एक्चुअली इंडेक्स होगी। तो कुछ इस तरीके से आपको uh, इस स्टोरीज को क्रिएट करना है, उसको बाद में जाकर के आप चेक कर सकते हैं किस तरीके की स्टोरीज आपने क्रिएट की है। एंड होपफुली इस वीडियो के अंदर आपको कंप्लीटली आइडिया लग गया होगा। अभी अगर आपको इंडेक्सिंग का इशू है या फिर आपको एएमपी जैसे कोई इश्यूज है तो मेक श्योर कीजिएगा मुझे कमेंट कीजिएगा और इसको मैं बताऊंगा कि नेक्स्ट वीडियो के अंदर कि किस तरीके से आप वेरीफाई करेंगे कि आपकी स्टोरीज इंडेक्स हुई है या नहीं हुई है, और अगर नहीं हुई है तो उसका फिक्सिंग का क्या क्या तरीका है। तो होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही धमाकेदार Videos अगर आपको चैनल पे चाहिए, मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके अपने ओपिनियन बताना मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।